टू बन रहा है मेरे सोलमेट की वजह से। उसने वीडियो कॉल कर दिया और यहाँ पे जो है ये वीडियो रुक गया। <laughs> ऑटोमेटिक वो कट हो जाता है। तो वो तो पोस्ट कर रही हूँ मैं पहले वाला, बट ये ब्रेक आ जाता है ना, तो वही तीस मिनट का वीडियो शायद बन जाता। तो सोलमेट चाहती है कि बस मैं डॉक्टर के पास जो अलग अलग टेस्ट करवाऊँ और दिन रात में नाश्ते में गोलियाँ खाऊँ, लंच में गोलियाँ खाऊँ, रात को गोलियाँ खाऊँ और मैं सारे काम धंधे छोड़ दूँ। <laughs> तो मैंने कहा भाई इससे तो मैं और ज़्यादा पागल हो जाऊँगी, और ज़्यादा टेंशन में आ जाऊँगी, और ज़्यादा मेरी बीमारियाँ बढ़ जाएंगी, मुझे मेरा काम करने दो, <laughs> रेकी के स्टूडेंट को सिखाने दो, टैरो के वीडियोस बनाने हैं, ज्योतिष के वीडियोस बनाने हैं, बस तुम आराम करो, तुम ये डॉक्टर के पास जाओ, उससे मुझे और ज़्यादा टेंशन आ जाता है, मुझे मेरा काम करने दो, <laughs> मैं अपने आप ठीक हो जाऊंगी। जब तक काम का टेंशन है ना, ये आराम हराम है। जब आप काम कर लेते हो आपकी हेल्थ ऑटोमेटिक अच्छी हो जाती है। <laughs> ओके, तो मैं उसको कैसे समझाऊँ ये मुझे समझ में नहीं आ रहा। तो मैंने कहा कि देखो मुझे मेरा सिर्फ काम करने दो, बट उसको बस तुमने ये टेस्ट करवाया, तुमने वो टेस्ट करवाया, तुमने <laughs> हॉस्पिटल गई, तुमने वज़न चेक किया, तुमने, अब मैं क्या बताऊँ, उसकी केयर हो रही है, लेकिन मुझे मुझे लग रहा है ना मुझे मेरे कर्मों का फल मिल रहा है, सीरियसली बता रही हूँ, क्योंकि मैं ओवर टेक केयर करती थी अपने फादर की। <clears throat> तो आज मुझे समझ में आ रहा है उनको कैसा लगता होगा जब मैं उनको बिल्कुल बांध देती हूँ और गोलियाँ <laughs> खिलाती हूँ। तो वो मुझे बोलते थे कि तुम ऐसे गोलियाँ मुझे मत खिलाओ, मुझे बीमार जैसा लगता है। <laughs> तो मैं बोलती थी नहीं नहीं आपको पता नहीं, कहीं ना कहीं ऐसे सबकॉन्शियस में मैं उनको बीमार कर देती थी, आपको गोलियाँ खाना है, आपको आराम करना है, आपको काम नहीं करना है, आप काम छोड़ दो। तो उससे उनकी क्या हालत होती है अब मुझे समझ में आ रहा है। तो ये कर्मा बैक कर्मा रिटर्न हो रहा है, तो मैं अब समझ रही हूँ। <laughs> ये मेरे कर्मों का फल है कि जो मैं अपने बाप को बिल्कुल, मुझे लगता था कि वो रिटायर्ड हो जाए, काम ना करे, घर पे बैठे गोलियां खाए, प्राणायाम करे, टीवी देखे, मस्त रेस्ट करे, काम धंधा बिल्कुल छोड़ दे, यहाँ पे न जाए वहाँ पे न जाए, अकेले ना जाए। <laughs> तो ऐसा मैं जो सोचती थी, तो कर्मा बैक कर्मा रिटर्न हो रहा है। तो सोलमेट वो बदला ले रही है पूरा कूट कूट के। <laughs> मुझे बिल्कुल काम नहीं करने देती, उसको लगता है कि मुझे सिर्फ आराम करना चाहिए, बट मुझे काम करने में आनंद मिलता है। <laughs> उसको मैं कैसे समझाऊँ। जो है ठीक है भाई, जो तो वीडियो था भाई कि दिस इज़ टू मच, ये कुछ ज़्यादा हो रहा है डिवाइन फेमिनाइंस पे, ब्लैक मैजिक्स ज़्यादा हो रहा है, ये ट्विन फ्लेम जर्नी जो है उनको जैसे ज़बरदस्ती दी गई है, ओके, उनको इंटरेस्ट नहीं है अब इसमें।
वो मस्त है अपने सोल पर्पस में, वो इवन अपने सोलमेट के साथ भी मस्त है अगर है उनके लाइफ में कोई। और बट क्या हो रहा है कि वो बिल्कुल छोड़ देना चाहती है डिवाइन मैस्कुलाइन को, सोचना भी नहीं चाहती, जो कि पिक पॉइंट पे है, मतलब जो जिनकी बहुत अच्छी एनर्जी हो गई है, बट क्योंकि सोल एक है। अब मेरी सोलमेट बोलती है कि गीता में कहा है, भगवत गीता में कहा है कि सोल कभी नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावक, सोल को कभी काटा नहीं जा सकता, तो ये करेक्ट है। तो यही मैं बताना चाहती हूँ कि ट्विन सोल जो है कटे हुए नहीं है, वो one soul in two bodies ज़रूर है, बट एक धागा उनमें जॉइंट है जो कभी कट नहीं सकता। अब आया समझ में? तो वो जो धागा है, जो पहले जो उनको रियलाइज़ नहीं होता था, अवेकनिंग के बाद जब वो उनका एनकाउंटर होता है आँखों का, हार्ट चक्र ओपन हो जाता है, टेलीपैथिक कनेक्शन स्टार्ट हो जाता है, यहाँ क्या हो रहा है उसको पता है, उसके यहाँ पे क्या हो रहा है इसको पता है, वो क्या बोलना चाहता है वो पता चल जाता है, हम क्या बोलना चाहते हैं उसको पता चल जाता है। तो बताता नहीं वो अलग बात है, बट पता चल जाता है। डिवाइन मैस्कुलिन भी अभी उसके साथ भी डिवाइन वर्ड जुड़ा हुआ है, उसके अंदर भी वो पावर्स होती है। तो <clears throat> डिवाइन फेमिनाइन अपनी खुद की लाइफ जीना चाहती है। जो भी मान लीजिए कोई कुंवारी है तो वो एक्सपीरियंस करना चाहती है मैरिज को, अगर उनकी बेबीज़ नहीं है तो वो एक्सपीरियंस करना चाहती है उस चीज़ को भी, माँ बनने की इच्छा जो होती है उसको एक्सपीरियंस करना, इसलिए वो जो है इस कनेक्शन से मुक्ति चाहती है। ऐसा नहीं कि वो धोखा दे रही है या वो उसको फिज़िकल अट्रैक्शन किसी और से हो रहा है, या एक होता है ना इंसान थक जाता है कि उनकी लाइफ जो होती है कि स्ट्रगल की, मतलब जैसे कहानी बन गई है कि स्ट्रगल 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 स्ट्रगल, धोखे धोखे धोखे, नहीं इंटरेस्ट कोई हीरोइन बनने में, नहीं इंटरेस्ट झांसी की रानी बनने में, बस अब मन चाहता है कि एक शांत लाइफ हो, एक सिक्योर पार्टनर हो, <laughs> जो भी हो, जिस तरह से भी, अगर नहीं लिखा है कोई पार्टनर अपनी लाइफ में तो जो भी एक सोलमेट है, फीमेल भी है तो हो, फीमेल हुआ तो भी वो आपकी केयर कर रही है, आपको लव दे रही है, अनकंडीशनल केयर कर रही है आपकी। किसी के साथ भी, मैं तो मेरी नानी के साथ भी जीवन बिताना चाहती थी, बट अब वो उस दुनिया में नहीं है, तो एक राहत चाहती है, थोड़ी सी राहत, और इस कनेक्शन से मुक्ति चाहती है।
बट वो उन्हें मिल नहीं रही है। जैसे ही वो खींचती है उस धागे को कि बस मेरी एनर्जी मुझे चाहिए, अब मेरा भी थोड़ा अच्छा होना चाहिए, क्योंकि मेरा अगर भला कोई सोच नहीं सकता तो मैं सोचूंगी, मैं सोचूंगी, मेरी सोलमेट सोचेगी, मेरा ईश्वर सोचेगा। वो डिवाइन मस्कुलाइन क्यों सोचेगा? वो तो सिर्फ अपने बारे में ही सोचा रहा है, सालों साल ये जर्नी चल रही है, वो सिर्फ अपने बारे में सोचे जा रहा है, सोचे जा रहा है, सोचे जा रहा है। वो सोसाइटी के बारे में सोचता है, वो थर्ड पार्टी के बारे में सोचता है, वो अपने कर्तव्यों के बारे में सोचता है, लेकिन वो डीएफ के बारे में नहीं सोचता। तो वो मतलब सोसाइटी का वो चैलेंज वो बर्दाश्त नहीं कर सकता कि वो दुनिया के सामने बोले कि हाँ मैं जो हूँ इस कनेक्शन को मानता हूँ और मैं जो हूँ इसमें इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, मेरा दिल ये चाहता है। वो तो दिमाग से ही काम लेता है, वो तो वो तो देखता है कि भाई थर्ड पार्टी क्या चाहती है, थर्ड पार्टी से रिलेटेड लोग नाराज़ है या कैसे है। वो तो ड्रीम में सब दिखाई देता है। डीएफ को जो है पूरी दुनिया दिखाई देते है, महामारी आने वाली है, कोरोना आने वाला है, कौन जाने वाला है, वो सब देख लेती है। तो ये क्या चीज़ है, ओके। तो सब डीएफ जो देख लेती है ड्रीम में। पर डीएफ की ये मजबूरी बन गई है कि वो झेल रही है इस कनेक्शन को, वो जो है इस कनेक्शन को झेल रही है। इस कनेक्शन में उसको कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है, इस कनेक्शन में उसको कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है। जैसे वो अगर ज़बरदस्ती इस कनेक्शन को काटना चाहे, जब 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 देखा कि इस कनेक्शन को जब जब ज़बरदस्ती काटना चाहा तो कैसे रिजल्ट मिलते हैं। देखो मैं पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ कि जब जब आप सोचते हो कि आप फ्री हो जाओ तो वहाँ ड्रीम में ही डिवाइन मैस्कुलाइन आता है, वो डॉक्टर के पास गया है, उसको सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है। यहाँ डिवाइन फेमिनाइन को भी शुरू हो जाता है, वो सेम तकलीफ़ डिवाइन फेमिनाइन को भी शुरू हो जाती है। और यहाँ इसको सांस लेने में तकलीफ़ हो रही है, वहाँ वो हॉस्पिटल में गया है और डॉक्टर को बोल रहा है कि मुझे सांस लेने में तकलीफ़ हुई है। फिर डिवाइन सोमान कुछ दिनों बाद सोचती है कि चलो इस कनेक्शन को काट दिया जाए। <clears throat> क्या देखती है सपने में कि जो इंडियन स्टाइल संडास रूम होते हैं, टॉयलेट्स होते हैं, उसके पीछे थोड़ी जगह होती है ना, तो सीट सामने होती है, थोड़ी सी जगह होती है, तो डिवाइन मैस्कुलाइन मस्त सो रहा है वहाँ पे। और देखो कोई टॉयलेट में गिर गया, मतलब इसका मतलब होता है उसका अंत हो गया। और ये टॉयलेट के एकदम नज़दीक है, मतलब डिवाइन मैस्कुलाइन मौत के एकदम करीब है। तो मैंने कुछ दिनों बाद मुझे थोड़ा सा लगा कि जैसे कोई आईसीयू में हूँ, ऐसा लगा, ये कुछ ऐसा ही बता रहा है। बट कंफ्यूज थी बट समझ में नहीं आया, कंफर्म नहीं हुआ। कुछ दिनों बाद कंफर्म हो गया कि हाँ भाई ये सच निकला। उस समय डीएम की तबीयत ख़राब थी, डीएम को कोरोना हुआ था <laughs> और सुना कि भाई काफ़ी हुआ था। तो तो एकदम शॉक लगा मुझे कि भाई मुझे ड्री मुझे ड्रीम में भी यही एनर्जी मुझे डिटेक्ट हो रही थी कि जैसे कोई आईसीयू में हो, ऐसा लग रहा था। अब ये था या नहीं वो तो भगवान जाने, बट ऐसे कोई मौत के बहुत करीब है ऐसा ड्रीम में दिखाया गया था। परसों एनर्जी को काटा तो ऐसा मतलब मैं देख रही हूँ कि जब मेरी सोलमेट मेरी लाइफ में आई, फिर मैंने एनर्जी कट कर दी और ऑटोमेटिक हो गई एनर्जी एनर्जी जो है सोलमेट को जा रही है। तो फिर से मैं देख रही हूँ कि वो डिवाइन मैस्कुलिन वहाँ पे उसकी हालत ख़राब बद से बदतर, और जो है यहाँ तक थर्ड पार्टी भी बुला रही है डीएफ को कि देखो ये है डीएम, मतलब तुम इसको डिवाइन मैस्कुलाइन बोल रही हो, क्या ये होती है डिवाइन मैस्कुलाइन की क्वालिटी? ऐसा होता है डिवाइन मैस्कुलाइन का हालत? <laughs> मैं क्या क्या देख रही हूँ ड्रीम में ना। तो मैंने कहा ये तो कपल्स है दोनों, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है क्या हो रहा है क्या नहीं है, मुझे इनके बीच में नहीं रुकना, मैं कबाब में हड्डी क्यों बनूँ। तो मैं वहाँ से जा रही हूँ, कट होकर हो रही हूँ। और इतने में जो है डीएम मुझे मेरा नाम लेके पुकारता है। उस समय मुझे रियलाइज़ हुआ कि कलेक्टिव में भी डिवाइन मैस्कुलाइन की एनर्जी इस हद तक चेंज हो चुकी है, उनको वो झटका महसूस हुआ है कि उनको जो एक लविंग वाइब्रेशन मिलती थी वो अब किसी और को मिल रही है। डी डी एफ की लाइफ में कोई और आ गया है, कोई भी हो सकता है, कोई सोलमेट हो सकता है, फीमेल बॉडी में, मेल बॉडी में, कोई भी हो सकता है कि वो अब उसके साथ सुकून महसूस कर रही है। <clears throat> और यहाँ जो है डिवाइन मैस्कुलाइन की हालत बद से बदतर, उसकी पूरी दुनिया हिल गई है यहाँ पे, उसका चेहरा काला पड़ गया है, मतलब उसकी इतनी हालत ख़राब हो जाती है अगर डीएफ उसकी लाइफ से चली जाती है। बट वो समझ ही नहीं पाता कि एक टाइम होता है <laughs> जब तक डीएफ जो है उसको एनर्जी दे, कभी न कभी डीएफ को अपने बारे में भी सोचना पड़ता है, उसको अपनी लाइफ के बारे में सोचना पड़ता है। परसों दो तीन दिन पहले मैंने एनर्जी को देखा कि मैं, और ये कलेक्टिव में होता है, ओके, ये ऐसा नहीं कि ये सिर्फ मेरे साथ हो रहा है, ये कलेक्टिव में होता है। तो मैंने देखा कि भाई अब तो मतलब जैसे मतलब मैं खींच रही हूँ उस धागे को कि मुझे जो है मेरी लाइफ चाहिए, मैं कटा हुआ नहीं जी सकती, आधी सोल उस बॉडी में, आधी सोल इस बॉडी में, वहाँ के हार्ट में भी जो झटके हो रहे हैं वो यहाँ पे फील हो रहे हैं। और नहीं चाहिए ऐसा। मैं एक स्वतंत्र सोल, स्वतंत्र आत्मा बन के जीना चाहती हूँ, स्वतंत्र सोल बन के जीना चाहती हूँ कि अगर दूसरी सोल आपको नहीं समझ सकती है तो मेरे पास सोलमेट है। <laughs> मेरे पास सोलमेट है और मुझसे काफ़ी प्यार करती है, तो मैं क्यों इन्वेस्ट करूँ ऐसी सोल में। तो मैं जो हूँ नहीं, मुझे अलग होना है, मुझे सेपरेट होना है, मुझे सोलमेट के पास जाना है, मुझे नहीं रहना। <laughs> मुझे मुझे अपनी ज़िंदगी चाहिए, मुझे अपनी लाइफ चाहिए, मुझे अपनी स्वतंत्रता चाहिए, मुझे अपने विचार चाहिए, मुझे अपनी खुशियाँ चाहिए, मुझे मेरा सेल्फ लव करना है और मैं अपनी लाइफ जीना चाहती हूँ। तो जब मैंने ऐसे देखा और मैंने, मैं जैसे खींच रही हूँ, मैं सोल हार्ट से मैं कनेक्शन को इस लेवल तक ब्रेक कर रही हूँ कि कुछ भी हो जाए बस ये कॉर्ड कट जाए। ये सोल की जो कॉर्ड है जिसको काटा नहीं जा सकता, जिसको सप्रेस किया जा सकता है, थोड़े टाइम के लिए इसको एनर्जी रोकी जा सकती है, बट इसको काटा नहीं जा सकता, ये ब्रेक नहीं हो सकती। सही कहा है जो भी कहा है ना श्री कृष्ण में, नैनन छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावका। सोल नहीं कटती, लेकिन दोनों जो एक दो पार्ट हो रहे उसमें से एक धागा कनेक्टेड रहता है, जो यहाँ का दर्द वहाँ, वहाँ का दर्द यहाँ। तो ये पॉसिबल भी है कि अगर एक सोल मर जाए, मतलब एक बॉडी मर जाए, दूसरी बॉडी मर सकती है। गारंटी नहीं है लेकिन मर सकती है। <clears throat> इसकी गारंटी नहीं दे सकते। बहुत लोग मुझे ये सवाल पूछते हैं। तो देखिए, बहुत लोगों के जो ट्विन फ्लेम्स होते हैं वो सोल वर्ल्ड में भी होते हैं, मतलब उनको सोल लेवल पे मिलते हैं, वो थ्री डी में बॉडी में होते भी नहीं है। तो क्या आप मरे हुए होते हो? नहीं ना, तो एग्जैक्ट नहीं कहा जा सकता। लेकिन जब थ्री डी में आपने एनकाउंटर कर लिया है तो आपकी एनर्जी एक दूसरे पर हावी हो जाती है और वहाँ जो हो रहा है वो बीमार हो रहा है, जो हो रहा है यहाँ पता चल जाता है। उसकी भावना आप अगर वो मौत को फील कर रहा है तो आप भी फील कर सकते हो। गारंटी नहीं है कि होगा ही ऐसा, बट हो सकता है कि एक दो साल बाद हो, एक साल बाद हो, दो साल बाद हो, हो सकता है। बट जिनके ऑलरेडी सोल वर्ल्ड में है, जिन्होंने शरीर धारण किया ही नहीं, ऐसे भी लोग होते हैं जिनके ट्विन सोल होते हैं लेकिन किसी शरीर में नहीं होते, वो ऐसे आत्मा ही होते हैं। तो वो भी होता है, वो भी पॉसिबल है। ये भी पॉसिबल है किसी वॉकिंग बॉडी में भी वो सोल आ सकती है। तो ये तो मुझे अवेकनिंग से एकदम स्टार्टिंग में ही दिखाया गया। समटाइम्स मुझे ऐसा लगता है कि मेरे डीएम जब आसपास थे दो साल तक, मुझे कोई अट्रैक्शन नहीं था, तो मुझे नफ़रत थी उल्टा, <laughs> पता नहीं क्यों बहुत। तो मुझे वो ड्रीम में जैसे दिखाया गया कि जैसे पहले ये कोई और था, मुझे थोड़ा एग्जाम्पल दिया गया, तो I don't know but थोड़ा अलग एग्जाम्पल दिया गया जिससे मुझे समझ में आया। बाद में जब, अब चैनल का नाम नहीं लूँगी, बाद में एक चैनल पे मैंने फिर से वो देखा कि वॉकिंग बॉडी में डाल दिया जाता है आपकी ट्विन सोल को, तो मुझे समझ में आया कि अच्छा, इसका मतलब ये भी पॉसिबल है कि आपकी ट्विन सोल अगर मर भी जाए तो भाई ये बड़ी पावरफुल सोल्स होती है, वो किसी भी बॉडी में एंटर कर सकती है। गॉड उनको ऐसी बॉडी में एंटर करा देता है। मान लीजिए किसी की डेथ होने वाली है, उसी बॉडी में आपकी ट्विन सोल की आत्मा को डाल दिया जाता है और वो फिर आपसे कनेक्ट हो जाती है। ये ऐसा लगता है कि जैसे फिल्मों में है, लेकिन मराठी में अगर किसी ने <clears throat> नवनाथ भक्ति सागर ग्रंथ पढ़ा है, जो नवनाथ होते थे, तो एक राजा की डेथ हो जाती है बट वो नवनाथ जो है उसकी बॉडी में प्रवेश कर जाते हैं। और यहाँ नवनाथ जो संत है, उनकी जो विष्णु के अवतार होते हैं, उनकी बॉडी को बहुत बड़ा सुरक्षित रखा जाता है ताकि जब भी फिर से वो राजा का शरीर छोड़ दे, फिर से वो जो है अपने शरीर में एंटर कर सके। तो ये पॉसिबल थाउजेंड परसेंट है, क्योंकि जो रियल ट्विन फ्लेम्स होते हैं उनको इस लेवल के स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस करवाए जाते हैं जो वो जानते हैं। गॉड खुद उनकी अवेकनिंग करवाता है और उनको ये दिखाता है। <clears throat> Twin flame is not a joke दोस्तों, उनको कंफर्मेशन की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप एक ट्विन फ्लेमेशन ट्विन फ्लेम हो, आपको कंफर्मेशन की ज़रूरत नहीं होती, आप खुद ही awakening is the confirmation. Awakening इस लेवल की होती है, इस लेवल के स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस होते हैं कि अवेकनिंग में भगवान खुद ही आपको बता देता है, कहीं आपको कंफर्मेशन करने के लिए जाने ही नहीं देता। आप लाख चाहोगे, आपको घर बैठे जवाब मिल जाएंगे। जो जवाब सोचोगे वो जवाब ऑटोमेटिक मिल जाएगा। तो ये था तो ब्लैक मैजिक के ऊपर वीडियो। बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो एक अमावस्या को किया था मेरे साथ, लिटरली करंट के शौक थे वो, मतलब नौ साल पहले, आठ नौ साल पहले भी ये हुआ था मेरे साथ। मेरे साथ मतलब मैं क्या बताऊँ, ऐसे ऐसे ब्लैक मैजिक हो चुके हैं। ने स्पेशली पागल बनाने वाले ज़्यादा होते हैं कि जो आपको बहुत गुस्से में लाए और पागल बनाए। ट्विन सोल को अगर अमावस्या के दिन गुस्सा आता है तो नेचुरल नहीं होता, वो वो किया कराया ही रहता है। वैसे तो अमावस्या को चंद्र कमज़ोर हो जाता है तो गुस्सा आ जाता है, बट वही एक टाइम होता है, गेट ओपन होता है बुरी शक्तियों के लिए कि वो अपना प्रभाव दिखाए।
तो ये होता है। मैं थक गई हूँ कि मैं जानती हूँ वो किसने किया है, इस अमावस्या को किसने किया था और आठ नौ साल पहले भी एक किया था, वो किसने किया था। बट मैं उन लोगों को सामने आकर भी मैं बता नहीं सकती। मैंने वो भगवान पे छोड़ दिया है कि भगवान अब तू ही इन लोगों का भांडा फोड़, क्योंकि ये लोग इतने इज्जतदार होते हैं। बाहर का नकाब इनका ऐसा होता है कि हम बोल नहीं पाते। ये कुछ भी बोले हम हाँ में हाँ मिलाए जाते हैं, इनका इतना पावरफुल ऑरा हो चुका होता है, ये इतने क्या बताएं अब। बस मैं यही बोलती हूँ कि एक आह निकलती है ना कि अब बस, तो मेरी वो अब आह निकल रही है कि हे ईश्वर अब बस इनका नकाब उतार दो। और मेरी आत्मा बोल रही है कि जो मेरे ऊपर अब ब्लैक मैजिक करे या जिसने किया था इस अमावस्या को, उसके अंग अंग में जो है मूल व्याधि जड़ जाए। लोगों के सिर्फ पिछवाड़े में होती है, मैं कहूँगी अंग अंग में मूल व्याधि जड़ जाए। और ये जो तंत्र विद्या है शिव ने बनाया है, शिव ने जो है इस तंत्र विद्या को बनाया है और इसकी कुछ रूल्स है, नियम है, कानून है। ये उन लोगों के लिए बनाया गया था कि गलती से कोई राजा हो, महाराजा हो या कोई ऐसा इंसान हो जो पावरफुल पोजीशन में हो और ये आप कमज़ोर हो, आप लाचार हो, आपकी कोई बहू बेटी को उठा ले जाए, कुछ ऐसा आपके ऊपर किया जाए अन्याय कि आपके पास कोई चारा नहीं है, तो आप तंत्र विद्या से उसको सबक सिखाओ। <clears throat> इसके रूल्स है कि इसको औरतों पे नहीं करना चाहिए। किसी भी औरत पे अगर आप तंत्र विद्या करते हो तो आप दंड के भागीदार हो। इसके साथ साथ किसी भी निर्दोष के ऊपर जिसका कोई दोष नहीं है, उसके ऊपर अगर आप इस तंत्र विद्या के प्रयोग को करते हो तो खुद ही का सर्वनाश आपने जो है उसका आरंभ कर लिया है। और ये एक और भी है दोस्तों कि जो आत्माएं होती है जिनका <clears throat> अचानक से डेथ हो जाती है यंग एज में, तो बहुत केयरफुली जो तांत्रिक होते हैं उनकी खोपड़ियों को उठा के ले जाना, पता नहीं क्या क्या करना। तो मेरी माँ की डेथ भी जो है तंत्र विद्या से ही हुई थी। एक तो शनिवार का दिन, ऊपर से सूर्य ग्रहण और अमावस्या, मतलब हर, और वो बेचारी प्रेग्नेंट।
तो मतलब ग्रहण, सूर्य ग्रहण, वो भी अमावस्या के दिन, और शनिवार हो तो सबसे भारी दिन थे, और वो एक प्रेग्नेंट लेडी। और जो कहा जाता है ना यार, ले, जब लड़की हो रही हो तो प्रेगनेंसी थोड़ी आसान होती है, लेकिन जब लड़का हो रहा हो तो थोड़ा मुश्किल होता है। और सबसे बुरी बात क्या थी पता है, मैं जब अपनी माँ के पेट में थी या मेरी सिस्टर मेरी माँ के पेट में थी, तो हम दो मिनट में माँ की डिलीवरी हो जाती थी, मतलब दो ही मिनट में। तो लोग बड़ा आश्चर्यचकित हो जाते थे कि ऐसे कैसे इनकी डिलीवरी ऐसे कैसे आसान है। मुझे याद है मैं तो बड़ी शॉकिंगली पैदा हुई थी। आ, मेरे बुआ के जो बुआ घर में ही रहती थी अपने हस्बैंड के साथ, तो बुआ के हस्बैंड सुबह वॉकिंग को चले गए पाँच बजे। जब तक वो एक घंटे में वॉक करके वापस आए तब तक मेरा मतलब उनको पता भी नहीं कि इनको लिवर पेन शुरू हो चुका है। और मैं वाप, वापस आके देखते हैं तो लड़की हुई है। तो उन्होंने कहा ऐसे कैसे हो गई, <laughs> ऐसे कैसे पैदा हो गई। तो मेरे मेरी जो बर्थ की जो स्टोरी है बड़ी ही शॉकिंग है कि किसी को लगा ही नहीं कि इतनी जल्दी भी पैदा हो सकता है कोई। <laughs> तो माँ ने जस्ट कहा कि मुझे दर्द हो रहा है और दो मिनट में जो है लड़की बाहर। <laughs> तो, तो, <clears throat> तो किसी को लगा ही नहीं कि जो थर्ड डिलीवरी है वो इनको इतनी भारी जा सकती है कि इनकी जान भी इसमें चली जाए। तो शायद अब मुझे लगता है कि डिवाइन फेमिनाइन ने सोचा कि क्यों माँ को तकलीफ़ दे, क्योंकि वो एक मदर एंड वाली एनर्जी होती है, तो वो फट से बाहर आ गई बिना तकलीफ़ माँ को दिए, दो मिनट में उसका जन्म हो गया। <laughs> तो अब ऐसा लगता है कि तकलीफ़ दी होती तो अच्छा होता, एटलीस्ट थर्ड टाइम पे जो है थोड़ा सावध हो जाते और केयर लेते, बट ऐसा हुआ नहीं। डिवाइन फेमिनाइन बिल्कुल एक मिनट में वापस <laughs> जन्म हो गया उसका। और बड़ी मेरी शॉकिंग स्टोरी है, बिल्कुल एक मिनट में मैं पैदा हो गई। <laughs> तो तो बस मैं ये कहना चाहती हूँ दोस्तों कि अब बस जो भी ब्लैक मैजिशियंस है बस करो। अब ना श्राप निकलते हैं अंतरात्मा से, जो है श्राप निकलते हैं, इस डीएफ की वाणी जो है भस्म करके रख देगी आपको। तो वो एक मदर अर्थ वाली एनर्जी है, वो बाहर से बहुत कठोर है, लेकिन अंदर से जो है उसको एकदम प्रेम का सागर है। वो जो है किसी के लिए जो जो हवन कुंड में भी कूद जाए, वो अगर उसके सामने कोई जानवर वेदना से तड़प रहा है, कोई इंसान वेदना से तड़प रहा है, तो वो एक एम्पैथ है, वो दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकती, वो हर हाल में जाके उसकी मदद करेगी।
अगर कुछ ना कर सके तो वो जो है उस पेन को, दर्द को अपने अंदर खींच लेती है, खुद भुगत लेती है और दूसरों को जो है आराम देती है। तो ये एक कहते हैं ना वो जो क्रिस्टल है, मैंने अपनी सोलमेट को गिफ्ट किया है, वो क्रिस्टल क्या नाम है उसका, फिरोज़ा, ओके, फिरोज़ा। तो कहते हैं कि फिरोज़ा जो है मुसीबतों को, संकटों को खुद के ऊपर ले लेता है। तो उसी तरह एक डीएफ जहाँ पे होती है, जिस कॉलोनी में, जिस गांव में, जिस घर में, जिस देश में, जिस दुनिया में, वो अपने अंदर सारे संकटों को खींच लेती है। वो खुद बीमार हो जाएगी, वो खुद वीक दिखेगी, वो खुद निगेटिव सोल दिखेगी, वो खुद वो ऐसी ऐसी एनर्जीज़ को अपने अंदर खींच लेती है, लोग जिसको इमेजिन भी नहीं कर सकते। वो ये नहीं देखती कि कौन शत्रु है, कौन मित्र है, अपना क्रोध दिखाएगी, गंदे वर्ड्स यूज़ करेगी, <clears throat> ऐसे दिखाएगी कि बस क्या बताएं, बट वो अंदर से एक मदर अर्थ वाली एनर्जी है। कहते हैं ना मदर अर्थ क्षमाशील होती है, पृथ्वी जो होती है क्षमाशील करती है। लोग उसके ऊपर पॉटी करते हैं, थूकते हैं, क्या क्या नहीं करते, अनर्थ करते हैं, उसके ऊपर पाप करते हैं, बट वो जो है इतनी क्षमाशील है, वो कभी आंसर नहीं देती, वो अपनी बच्चों की सारी गलतियों को माफ़ कर देती है। बट एक समय जो आ जाता है जब लोगों को समझ में नहीं आता है कि अब बस, तो उसके बाद जो है उसको आंसर देना पड़ता है। फिर वो भूकंप करेगी, फिर महामारी आएगी, एक ही महामारी में पूरी दुनिया को वो डुबो देगी। तो बस अब बस जो भी अन्याय औरतों के हो रहे, औरतों के ऊपर हो रहे हैं, अब बस। तो ये जो ब्लैक मैजिक हो रहे हैं, अब बस। मेरे अब मतलब शाप निकल रहे हैं अब मेरे अंदर से कि जिसने भी इस अमावस्या को वो ब्लैक मैजिक किया था, ईश्वर करे तेरा सर्वनाश हो जाए, क्योंकि अब अब सहा नहीं जाता, अब बर्दाश्त नहीं होता। क्योंकि एनिमीज़ के भी काम आती है, वो अपने दुश्मनों के भी काम आती है। अगर वो किसी दुश्मन के काम आई है, वो भी उसके कठिन समय में, उसके जीवन मृत्यु के समय में काम आई है, बदले में आज उसको उसका गला दबाया जा रहा है, उसका ऑक्सीजन दबाया जा रहा है, उसको ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है। ओके, और देखो ये बात अगर नॉर्मल डेज़ में होती तो ये कहीं ना कहीं माना जाता, बट ये अमावस्या की रात को हुआ था और सेम आठ नौ साल पहले यही अमावस्या की रात को हुआ था। और पता है मुझे साफ साफ दिखाई दिया कि मेरा जो हॉल है वहाँ पे राख डाली है किसी ने, और वो जो राख है, जैसे मेरे पास छोटा सा वैक्यूम क्लीनर है, मैं उससे कलेक्ट कर रही हूँ, राकेश शर्मा मेरे सपने में आए, वो जैसे मेरी नानी वाली एनर्जी में थी और थे, और वो जो अपने हाथों से उस राख को समेट रहे थे और उन्होंने मुझे नाम बताया कि ये किसने किया। तो वो दर्द जो होता है ना, मतलब वो वो दर्द, वो पेन जो राकेश शर्मा जी के चेहरे पे आंखों में दिखता है, वो दर्द दिखता है। तो यार बहुत रिलेट करती हूँ मैं उससे, बहुत कनेक्ट करती हूँ और बहुत समझती हूँ उस चीज़ को। दिखता है कि उन्होंने भी शायद बहुत फेलियर जो है देखा है जीवन में, और उनकी वाणी सत्य हो गई यार। उन्होंने दिसंबर में या जनवरी के फर्स्ट में ही कुछ कहा था कि आ, हमारा वनवास कब ख़त्म होगा। तो लिटरली उन्होंने कहा था कि अगर आपको भी लगता है कि आपका वनवास कब ख़त्म होगा तो ये साल है, इस साल में वनवास ख़त्म होगा। बट ट्विन सोल का अ, देखो डिवाइन मैस्कुलिन की अवेकनिंग का तो समझ में आया मुझे, बट उन्होंने जो कहा था नवंबर, उसको एक साल हो गए कि ये आपके रीयूनियन का टाइम है, तो ऐसा तो कुछ हुआ नहीं। <clears throat> तो reunion is reunion is a suspense. Card reading जब करती हूँ साईं बाबा की तो हमेशा एक ही कार्ड आता है, सेवा करो जानवरों की और डिवाइन टाइमिंग। देखो ये कोई फिजिकल क्रेविंग नहीं है, ये कोई थर्ड डायमेंशन की इच्छाओं की क्रेविंग नहीं है, बट ये एक है जो वही समझ सकते हैं जो खुद ट्विन सोल हो, भले उनकी एज कुछ भी हो, वो पचास की एज की भी डिवाइन फेमिनाइंस है। ओके, मैं तो थर्टी एट की एज में नाइन्टी नाइन ईयर्स की हो चुकी हूँ, मैं क्या बताऊँ। <laughs> ओके, तो मेरी सोलमेट बोलती है तुम ऐसे कैसे, कोई इच्छा नहीं है ऐसे कैसे, तुम इच्छाओं को मारती हो। अब मैं उसको कैसे बताऊँ, मैं कोई अपनी इच्छा को नहीं मारती हूँ, मैं मुझे भगवान ने बनाया ही ऐसा है। ओके, तो एक, एक सीक्रेट बताती हूँ कि क्यों डिवाइन फेमिनाइन के साथ कोई टिक नहीं पाता, कोई पार्टनर। राज बताती हूँ। ये जो एनर्जी है अपनी ही दुनिया में मस्त है, कंप्लीट है, फुलफिल है। अगर कोई इंसान इसको छू ले physically, okay, sexual relationship relationship इसके साथ बना ले, उसके अंदर भी डिवाइन एनर्जी इंटर कर जाती है। उसके बाद वो इंसान भी, जैसे उसकी भी कुंडली अवेकनिंग हो रही हो, उसको उसका ऐसा मतलब क्या कह सकते हैं कि ऐसा उड़ जाएगा उसको वो, उसको जब भी वो डीएफ की तरफ देखेगा उसको मदर एनर्जी मिलेगी। अब उसको वो श्रृंगार वाली, वो एक काम वासना वाली एनर्जी डीएफ की तरफ मिलेगी ही नहीं। तो जब भी वो जाएगा उस, उसको माता का स्वरूप मिलेगा, माँ का स्वरूप मिलेगा, और जिसकी वजह से जो है वो, वो सोचेगा कि जैसे वो वंचित हो रहा है सेक्सुअल एनर्जी से, <clears throat> जबकि वो कन्वर्ट हो चुका है, जबकि वो इंसान भी जो है डिवाइन एनर्जी में कन्वर्ट हो चुका होता है। अब उसको सिर्फ परमात्मा की भूख होती है, बट वो सोचता है कि शायद ये एक बहुत ही <clears throat> डिवाइन एनर्जी है, इसलिए मुझे ये काम वासना का सुख नहीं दे सकती। इसके सामने आते जैसे होता है ना कि आ, सीत बोलते हैं कि रामायण में कि रावण को कहा जाता है कि तुम राम के राम के भेष में सीता के सामने जाओ, तो रावण बोलता है कि मैं अगर राम का भेष ले लूँ तो मेरे अंदर की वासना ही ख़त्म हो जाती है। जिस इसी तरह जब भी किसी डिवाइन फेमिनाइन से बाय चांस भी कोई कनेक्ट हो जाए, तुरंत उसकी जो है आ, मतलब वो डिवाइन एनर्जी उसकी लेवल हो जाती है, उसकी अवेकनिंग हो जाती है, वो डिवाइन हो जाता है। फिर उसको भी जो है इन थ्री डी की भावनाओं में इंटरेस्ट नहीं रहता, और इसीलिए जो है दोनों में सेपरेशन आ जाता है कि वासना ही नहीं रही तो कनेक्शन क्यों रहेगा। तो इसीलिए कोई भी डीएफ को क्यों ये झटका मिलता है कि वो इतनी सुंदर होती है, एनर्जेटिक होती है, बट उसका पति उसको छोड़ देता है। <laughs> देखो ना यार, कितने चैनल्स है, कितने डिवाइन फेमिनाइन्स है, सुंदर सुंदर है, डिवाइन एनर्जीज है, जो कि किसी के साथ धोखा नहीं करेगी, कुछ नहीं करेगी, बट उनको छोड़ दिया जाता है, छोड़ दिया जाता है, वो भी किसी और लड़की के लिए। वो तो भले सुंदर ना भी हो तो उसका चांस लग जाता है। तो वो बस डिवाइन, बट ये है कि जब तक उनसे मतलब अट्रैक्शन भी डिवाइन फेमिनाइन्स के लिए हद से ज़्यादा होता है, हद से ज़्यादा लोग पागल हो जाते हैं उनके लिए। बट जैसे थोड़ा उनका योग आ जाता है, उनके पास कोई टिक नहीं पाता है, क्योंकि उनकी जो कुंडलिनी शक्ति है वो माँ पार्वती की शक्ति है। जब भी उनके पास जाओगे एक ममता का रूप मिलेगा, माता का रूप मिलेगा, इसलिए उनके पास कोई अब टिक नहीं सकता। वो उसकी सेक्सुअल एनर्जी जो है डिवाइन एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, इसलिए वो अब इंटरेस्टेड नहीं रहता है। डिवाइन फेमिनाइन हो या कोई भी हो, वो ढूंढता रह जाता है, उसकी अवेकनिंग हो जाती है, उसको जो है अब डिवाइन ही अच्छा लगने लगता है, उसको कुछ भी अच्छा नहीं लगने लगता। क्या बोल रही थी और कहाँ तक आ गई। हाँ, बस ये कहना चाहती हूँ कि डिवाइन फेमिनाइन अपनी इच्छाओं को नहीं मारती। स्पेशली मैं लोग मेरी सोलमेट समझती है कि मुझे सजना चाहिए, उसने ज़बरदस्ती नेल पेंट <laughs> तो उसकी वजह से मुझे ये धारण करना पड़ा, ओके। उसकी वजह से प्रोटेक्शन दिया है उसने मुझे <laughs> ब्लैक मैजिक के लिए, रुद्राक्ष। और ऐसा नहीं है, डीएफ की चॉइस ही अलग है। डीएफ को हो सकता है इंटरेस्ट ना, ऐसा भी नहीं कहती मैं, बट डीएफ इच्छाओं को नहीं मारती। अगर उसकी इच्छा है, अगर उसकी कुछ इच्छा है तो वो भोग लेती है। बट ये जो लोग सोचते हैं ना कि तुम अच्छे कपड़े नहीं पहनती, तुम मेकअप नहीं करती, तुम आ, कुछ भी, तुम होटल का खाना नहीं खाती, या तुम अपनी इच्छाओं को मार रही हो, तो कुछ लोग लोगों ने तो आतंक फैला दिया था शरीर की इच्छाओं को <laughs> शरीर की इच्छाओं को नहीं मारना चाहिए वरना दूसरा जन्म लेना पड़ता है और फिर से उसको भोगना पड़ता है। यार मेरे अंदर इच्छा नहीं है, मैं कहाँ से लाऊं, मुझे माफ़ कर दो। <laughs> मुझे नहीं है इच्छा, मेरे अंदर कोई सेक्स की इच्छा नहीं है, माफ़ कर दो भाई। <laughs> तो बहुत पक जाती थी मैं ये सुन के। अभी भी अभी भी वो मुझे सुनने को मिलता है कि अगर तुम इच्छाओं को मार दोगी तो तुमसे फिर से तुमको जन्म लेना पड़ेगा और पता नहीं क्या क्या सेक्स करना पड़ेगा, दो चार बच्चे पैदा करने पड़ेंगे। मुझे बताइए, जिसके अंदर सेक्सुअल एनर्जी है, क्या वो रुक सकता है? क्या वो रुक सकता है? वो कहीं ना कहीं मुंह काला कर ही लेगा। <laughs> बट जिसको भगवान ने नहीं दिया है उसको ज़बरदस्ती क्यों खिलाते हो? रहने दो ना, अपना डब्बा टिफ़िन संभाल के रखो, खुद ही खा लो, हमको नहीं चाहिए। <laughs> तो डीएफ कभी भी अपनी जो है इच्छाओं को नहीं मारती, भगवान ने उसको ऐसा बनाया है। अगर वो सिंप्लिसिटी को पसंद करती है तो ईश्वर ने उसको वैसा बनाया है। उसको पसंद नहीं आ रहा तो नहीं आ रहा, do not force, okay. But जो भी डिवाइन फेमिनाइंस जिन्होंने भी सोशल मीडिया से कट ऑफ कर लिया है, इस बीच में बहुत डिवाइन फेमिनाइंस पे जो है ब्लैक मैजिक्स के अटैक्स हुए हैं। मुझे बहुत ही बुरा लग रहा है, बहुत कठिन, बहुत बुरा और बहुत ही ज़्यादा बुरा। और सचमुच आह निकल रही है अब कि अब बस, कि वो बर्दाश्त करे, बर्दाश्त करे। ये जो नेगेटिव एनर्जीज़ होती है वो किसी के भी रूप में प्रवेश कर जाती है, उनके पड़ोसियों के रूप में। कुछ भी नहीं होगा तो एटलीस्ट जो है, जो बोलते हैं ना, खटिया खड़ी करके रख देंगे पड़ोसी, बट तकलीफ़ ज़रूर देंगे। आपके दीवार को खटिया चिपकाएंगे, कुछ अशुभ चीज़ें कर करने में इंटरेस्टेड है। जैसे मुझे देखो, एक डिवाइन फेमिनिन की थर्ड आई ओपन होती है, ये देख रहे हो, ये एक निशान बन जाता है वहाँ पे।
उसको सब दिखाई देता है, कौन क्या सोच रहा है, कौन क्या कर रहा है। तो मुझे मेरे पड़ोसी हमेशा निशान बनाते वक्त किसी कपड़े की गांठ में कुछ बांध के मेरे रास्ते में डाल रहे हैं, बालों की धागा बना के गैलरी को बांध रहे हैं, पूरी रस्सी है बालों की। कभी रियल लाइफ में ओरिजिनल में उन्होंने जो है हरे पेड़ पे ब्लैक मैजिक करके इतने गंदे गंदे ब्लैक मैजिक किए हैं। इवन ग्रहण में उसको थर्ड आई जिसकी ओपन होती है उसको सब दिखाई देता है। ग्रहण काल में जो है वो तंत्र विद्या का अभ्यास करते हैं, उनको लगता है कि इसको कहाँ से पता चलेगा। ये जो डिवाइन फेमिनाइन है ना, ये माँ पार्वती का अंश है उसके अंदर। ये थ्री डी में बिल्कुल नॉर्मल औरतों की तरह है, नॉर्मल लोगों की तरह है। उसकी अंतरात्मा इतनी ज़्यादा जागृत है, उसको सब दिखाई देता है, उसको सब सुनाई देता है, दिखाई देता है। क्लियर पॉइंट बोलते हैं ना, उसको गॉड उससे बातें करता है, उसको बताता है। अगर वो राह में जा रही तो खुद भगवान उसके कान में बोलता है, अरे साइड चेंज कर ले, वो गलत रास्ता है। मतलब उसको इतना guidance मिलता है। और आप समझते हो कि आप स्मार्ट हो, आप ब्लैक मैजिक करते हो अमावस्या को, इस दिन को, उस दिन को, और आप समझते हो कि आपको पता नहीं चल, डीएफ को पता नहीं चलेगा। बहुत बार सोलमेट्स भी क्या होता है कि सोलमेट्स को ये डर रहता है कि ये हमसे दूर नहीं जानी चाहिए, तो वो उनका तो माफ़ किया जा सकता है क्योंकि उन्होंने वो प्यार में किया है। बट यहाँ इतनी तकलीफ, तो अगर आप सोचते हो कि डीएफ को पता नहीं चलता है तो आपसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है। उसकी अवेकनिंग हुई है, उसको तो पहले भी पता चलता था, और ट्विन फ्लेम अवेकनिंग के बाद तो तुरंत व्हाट्सएप पे आते हैं ना चैट्स, उस तरह से। तो मैं अपने नियर डियर को कैसे समझाऊं कि मुझे वो सब ड्रीम में दिखता है, भले पड़ोसी हो, मेरे ससुराल वाले हो, मेरे रिश्तेदार हो, मुझे वो सब ड्रीम में दिखता है। मैं एक मुखौटा पहने हाँ ही हूँ करती हूँ, मैं आपको बताती नहीं हूँ, लेकिन मेरी अंतरात्मा इतनी दुखी है कि मैं जो वो ड्रीम में देख रही हूँ, जो देख रही हूँ, जो मेरे साथ हो रहा है, उसे मेरी अंतरात्मा इतना दुखी है कि वो अब आह दे रही है। उसकी आह को मत लो, मत लो, राख हो जाओगे।
या सब चीज़ों से डीएफ जो है बहुत परेशान हो चुकी है और वो अपनी एक पर्सनल लाइफ बहुत ही अच्छे से जीना चाहती है। अब वो देख रही है कि वो डीएम से भी कनेक्शन काट रही है, उसका चेहरा बिगड़ रहा है। थर्ड पार्टी की एनर्जी बड़ी चेंज हो गई। ओके, थर्ड पार्टी जो मैंने दो ड्रीम्स में देखा कि थर्ड पार्टी बोल रही है देख तेरा डीएम की हालत क्या है, ये है डिवाइन मैस्कुलाइन। <laughs> दूसरे में वो उसको पुकार रही है थर्ड पार्टी जो है, ऐसा नहीं कि वह रियूनियन के लिए पुकार रही है, ओके, बट कुछ तो है, उसको भी ये समझ में आ रहा है कि कुछ तो है जिसका हल जो है डीएफ के पास है, डिवाइन फेमिनाइन के पास कुछ तो है जिसकी चाबी डिया डिवाइन फेमिनाइन के पास है। इसलिए उसकी अंतरात्मा जो है थर्ड, थर्ड पार्टी की, भले वो थ्री डी में बोल नहीं पा रही है, लेकिन वो सोच रही है और वो जो है पुकार रही है, उसकी आत्मा हीलिंग मांग रही है। उसको लग रहा है कि ये जो प्रॉब्लम्स है उसका अगर हल किसी के पास है तो डिवाइन फेमिनाइन के पास है। उसकी अंतरात्मा बिल्कुल हलचल मचा रही है जो कि वो थ्री डी में नहीं बोल पा रही। अब ये तो डिवाइन फेमिनाइन है जो किसी के भी मन की बात को जान लेती है। ओके, तो ये ब-, अगर ये वीडियो वो भी देख रहे हैं जिन्होंने अमावस्या को किया था, तो चरण स्पर्श है, तो थोड़ा सोचिए इस बारे में, मत लीजिए किसी की अंतरात्मा की आह को। और एक पॉइंट है दोस्तों कि मैं बताते बताते रह गई शायद, ऐसी जो आत्माएं होती है जो बीच में ही मर जाती है, अपनी जर्नी को पूरा नहीं कर पाती, जो शरीर छोड़ देते हैं, ऐसे लोगों की आत्माओं को पकड़ा जाता है जो कि ऑलरेडी दर्द में है, पेन में है, क्रोध में है, गुस्से में है, उनको बहुत ही बुरे तरीके से वश में करके जो है छोड़ा जाता है आपको परेशान करने के लिए। वो भी बे-, मजबूर होती है, उनका भी कोई शौक़ नहीं होता है आपको परेशान करना। वो जो तांत्रिक होते हैं वो जो है ऐसी आत्माओं को वश करते हैं, गुलाम बनाते हैं। तो कण कण के लिए प्रार्थना कीजिए, किसी भी मजबूर इंसान की सेवा कीजिए, सबके लिए मैनिफेस्टेशन कीजिए कि हर आत्मा को शांति मिल जाए। जानवरों की सबसे ज़्यादा सेवा कीजिए। पता है इंसान खा के भी जाएगा तो भी आशीर्वाद नहीं देगा, फिर भी खिलाना चाहिए, उसके अंदर भी ईश्वर का अंश है। बट एक जानवर जब आशीर्वाद देता है ना दोस्तों, झोली भर देता है। उसकी सेवा कीजिए, उसको खाना खिलाइए, उसको पानी पिलाइए, उससे प्यार दीजिए, उससे प्यार लीजिए। मैं तो कहती हूँ कि हर डिवाइन सोल को एक कुत्ता पालना चाहिए।
आपके ढेर सारे संकटों को वो खा जाता है। मुझे ड्रीम में दिखाई दिया कि भाई जिसको मैं कुत्ता समझ रही थी वो तो शेर है, वो तो मेरे संकट खा रहा था। और हमने सोचा कि भाई ये कितना गंदा है, क्या क्या खा रहा है। और मैंने, मेरे फादर ने कहा इसको भेज देते हैं। मैंने कहा हाँ इसको सचमुच भेज दो, ये कोई बहुत ही गंदा है। फिर ड्रीम में दिखाई दिया कि ये तो शेर है। मैंने देखा कि मैंने शेर को वश में किया है और मैं उसको खेलने के लिए अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ लाई हूँ कि देखो ये शेर है और इसको मैंने पालतू बना दिया। और देखा तो वो किसी के फैमिली मेम्बर के जो मेरे स्टेप मदर के पैर खा रहा है, जैसे कोई भुट्टा खा रहा हो, कुट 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 कुट। तो मैंने उसको तुरंत पकड़ लिया और मैंने उसको कमरे में बंद कर दिया और मेरे फादर को कहा कि इसको भेज दीजिए, दूर भेज दीजिए, ये बहुत ही ख़तरनाक है। बट वो स्टेप मदर को नहीं खा रहा था, वो संकटों को खा रहा था, क्योंकि डिवाइन फेमिनाइन की मदर के अंदर जो है नेगेटिव एनर्जी होती है हमेशा, भले उनकी सगी मदर हो, लेकिन नेगेटिव डेविल एनर्जीज जो है कभी भी उनको माँ का प्यार नहीं मिलने देते। तो वो उस नेगेटिव एनर्जी को खा रहा था, बट हमने उसको जो है गंदा है, कुछ भी खा रहा है ये सोच के उसको भगा दिया। तो मुझे दोपहर को वो ड्रीम आया कि मैंने शेर को बंद कर दिया कि वो कुछ भी खाया, मतलब खा रहा है, मेरे स्टेप मदर के पैर को खा रहा है, कुट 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 करते टुकड़ों टुकड़ों में। और मोबाइल पे शॉर्ट्स उठते ही मैंने अपना मोबाइल हाथ में लिया, शॉर्ट्स देख रही हूँ, तो पहला शॉर्ट्स क्या आया कि अपने कुत्ते को किसी ने जो है अपने कुत्ते को बंद कर रहा है रूम में, और फिर उसमें आया है नेवर लॉक योर पेट्स या नेवर लीव योर पेट्स, अपने पेट्स को जो है मत छोड़ो। तो आप सचमुच चाहते हैं आपका रियूनियन फास्ट हो तो जानवरों की सेवा कीजिए, उनके आशीर्वाद लीजिए, उनको अगर वो बीमार है तो उनकी मदद कीजिए, अगर भूखे है तो उसको खाना खिलाइए। और सबसे बड़ी बात पता है, हम उनके लिए कुछ नहीं करते, वो हमारी हीलिंग करते हैं। आप देखो उसके पास थोड़ा पाँच मिनट बैठो, वो बड़ी ही प्यारी एनर्जी देते हैं, वो आपको हील करते हैं। एक डिवाइन फेमिनाइन को मदर की एनर्जी नहीं मिलती, माँ की वाइब्रेशन नहीं मिलती, तो आप देखोगे कि माँ से भी ज़्यादा वाइब्रेशन उन पेट्स के पास, वो कितना प्यार देते हैं आपको, प्रोटेक्ट करते हैं, वो इतनी वो आपको प्रोटेक्ट करने की अपनी जान भी दे सकते हैं, इतना वो आपके लिए केयर लेते हैं। और वो पता है, मैं <clears throat> बीच में हमारे घर में एक छोटे से पपी की डेथ हो गई थी, तो इन बाद में मुझे पता चला कि इनके अंदर कुछ ऐसी पावर्स होती है जो उस संकट को डिटेक्ट कर लेती है और खुद के ऊपर ले लेती है, तो जिसकी वजह से जो है उनकी खुद की डेथ हो जाती है और अपने मालिक के ऊपर वो संकट नहीं आने देते। तो एटलीस्ट ये सोच कर ही सही, हर इंसान को एक कुत्ता पालना चाहिए।
वो बहुत ही अच्छे होते हैं और सारे संकट खुद के ऊपर ले लेते हैं और अपने मालिक की रक्षा करते हैं। नॉट ओनली चोर बीर से on this is not only okay वो एनर्जेटिक लेवल पर भी वो अपने मालिक की रक्षा करते हैं। तो जिसने भी ब्लैक मैजिक किया है, मैं उससे डरी नहीं हूँ, बस मेरा दिल जो है दुख रहा है कि किसी अपने ने ये किया है। मैं तो फेस रीडिंग से ही जान सकती हूँ। <clears throat> इच्छा नहीं है कि मुंह पे नाम बताऊं, बट समझ जाओ, मत लो आह किसी की।